Hello friends, welcome back to the channel Cuddle and Care. आज हम जिस बारे में बात करेंगे वो है न्यूबॉर्न बेबी के लिए आ, क्या एसेंशियल मेडिसिन्स हम लोगों को अपने साथ घर में रखना है। जब एक बेबी बॉर्न होता है तो वो एक दूसरा एक एनवायरनमेंट से एक दूसरा एनवायरनमेंट में आता है, तो उसको एडजस्ट करने में बहुत टाइम लग जाता है। और इसी दौरान, इसी एडजस्टमेंट के जो टाइम है, इसमें उन लोगों को बहुत सारे प्रॉब्लम्स होता है छोटा मोटा, जैसे कि फीवर हो गया, कोल्ड हो गया या टमी के थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया। तो ये सब चीज़ों के लिए आप एक एक बार हर टाइम आप पीडियाट्रिशियन के पास तो नहीं भाग सकते, तो बेटर है आप एक ही बार जाए और उनसे जाके पूछ के मेडिसिन लाके आपके पास स्टोर करें। तो मैंने भी मेरा जो पीडियाट्रिशियन है उनसे पूछ के कुछ कुछ मेडिसिन्स मैंने ख़रीद के रखी थी साल भर के लिए, तो वो शेयर करूँगी क्या क्या मेडिसिन मैं रखी थी मेरे बेबी के लिए। फर्स्ट हो गया ये एक nasoclear, जो एक नेज़ल ड्रॉप है। ये एक सलाइन वाटर का ड्रॉप है। बच्चों को कभी-कभी कोल्ड हो जाता है, जैसे सपोज एसी में रहने से या बाहर निकले तो वेदर चेंज के टाइम में या रेनी सीजन में, और इसमें उनका जो नॉस्ट्रिल है वो ब्लॉक हो जाता है। तो इस टाइम में आप क्या करेंगे? बहुत सारे पेरेंट्स बहुत प्रॉब्लम में आ जाते हैं। मैं भी बहुत मुश्किल में पड़ी थी जो मेरा बेबी को एसी में नोज़ ब्लॉक हो गया था। तो मेरा डॉक्टर ने सजेस्ट किया कि ये nasoclear जो है, तो ये एक एक नॉस्ट्रिल में one one drop each nostril आप देंगे। अगर कोल्ड ज़्यादा है तो ये every two hours, every two hours में एक एक ड्रॉप एक एक नॉस्ट्रिल में देने से उनका कोल्ड कम हो जाता है और देखना एक दो दिन में वो बिल्कुल ही चला जाता है। तो ये एक बहुत ही एसेंशियल चीज़ है, आप ये ज़रूर रखिएगा। बट अगेन आपका पीडियाट्रिशियन से एक बार पूछ के ही आप कोई भी मेडिसिन हो वो खरीदिए। नेक्स्ट है कॉलिकेट ड्रॉप। कभी-कभी आप देखना आपका बेबी बहुत क्रैंकी हो जाता है विदाउट एनी रीज़न, आपको नहीं पता चलता ये इतना क्यों क्रैंकी हो रहा है, इतना फांसी क्यों हो रहा है। तो उस टाइम में अगर ये आप उनको ये एक ड्रॉपर में, ड्रॉपर भी आता है इसके साथ, उसमें दे के आप बेबी को पिला दीजिए और देखना वो एकदम से वो सही हो जाता है। और कभी-कभी बेबी को गैस हो जाता है दूध पीने से, तो ये कॉलिकेट ड्रॉप आपके पास रहने से उस गैस के इशू में भी मदद करता है। थर्ड है क्रोसिन ड्रॉप। बच्चों का कभी कभी फीवर हो जाता है छोटे बच्चों का, और जब आप वैक्सीनेशन के लिए भी जाएंगे तो वैक्सीन के टाइम में उनका पेन भी होता है, किसी किसी वैक्सीन से बच्चों को पेन भी होता है। तो ये क्रोसिन नॉट ओनली फीवर, वो पेन रिड्यूस होने में भी बहुत मदद करता है। तो ये क्रोसिन का एक पैक आप तो आप, आपके पास ज़रूर रखिए। मैंने भी लिया था और इसमें तो बहुत फ़ायदा हुआ मुझे भी। नेक्स्ट है Vitamin D3 drops. पहले सब बोलते थे कि बेबी को धूप में सुलाओ, पर अभी वो सिचुएशन तो रहा नहीं। अब बोलते हैं कि धूप से आपका U V A, U V B ray आता है, तो बहुत सारे चीज़ें हैं, मैं उस डिटेल में नहीं जा रही हूँ। तो अब ज़ीरो टू ट्वेल्व मंथ्स आपको Vitamin D3 बच्चों को देना है, तो इससे उनका बोन जो है वो स्ट्रांग होता है। Vitamin D3 is very essential, otherwise ये बोन वीकन हो जाता है और कभी-कभी वर्स्ट केस सिनेरियो में देखा जाता है कि रिकेट भी हो सकता है। तो Vitamin D3 देने से वो बेबी ज़्यादा जल्दी, थोड़ा जल्दी क्रॉल करता है, वॉक भी करता है। तो बोन स्ट्रेंथन के लिए आपको ये Vitamin D3 drop every day without fail, और डोज आप, आप अपना Doctor से पूछ के ही देना। और एक चीज़ जो मैं मेरे Doctor के सजेशन से मैंने ख़रीदी थी वो है कार्वुल, कार्वुल ड्रॉप। ये मेरा बेबी को एक बार बहुत ज़्यादा ज़ुकाम हो गया था, तो ये कार्वुल रात में कपड़ों में छोटा सा कार्वुल के ये जो एम्पुल्स है इसमें छोटा सा छेद करके आप ये कपड़ों पे थोड़ा थोड़ा दो तीन ड्रॉप देने से उनका रात में नींद बहुत अच्छा आता है, वो चैन से सो पाता है। और जब बहुत सारा, बहुत ज़्यादा कंजेशन हो नोज़ में या थ्रोट में, तो आप गर्म पानी में इसका थोड़ा थोड़ा करके दो तीन ड्रॉप्स मिला के उससे जो वेपर है वो बेबी को अगर आप दें तो उससे उसका नोज़ और थ्रोट जो भी कंजेशन हुआ है वो क्लीन हो जाता है। और एक एसेंशियल मेडिसिन है आयरन ड्रॉप। छोटे बच्चों के को देखा जाए तो आयरन की कमी होता है, तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा Doctor यही सजेस्ट करते हैं कि आप आयरन, आयरन ड्रॉप ले लो। तो मेरा Doctor ने भी मुझे रेडी कैप का ये मेडिसिन सजेस्ट किया था, बट मैंने शुरू भी किया था, बट बेबी को थोड़ा सा इशू हो गया तो ये स्टॉप करना पड़ा। तो वो थोड़ा सा और बड़ा हो जाए और सॉलिड भी अच्छे से शुरू करे, उसके बाद मैं फिर से ये चालू करूँगी। बट ये iron drop is very essential for newborn babies.
सो गाइस आप भी uh, ये जितना भी मैंने मेडिसिन आपसे शेयर किए each and every medicine is essential but मैं Doctor नहीं हूँ तो आप ये सब खरीदने से पहले एक बार आपका Doctor से आप ज़रूर पूछिए, उसके बाद एक साल भर के लिए आप ये आपके पास स्टॉक करके रखिए। ठीक है? Hope you guys enjoy this video इससे आपको कुछ तो फ़ायदा होगा। अगर आपको फ़ायदा होता है तो आप ज़रूर मेरे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you guys.